हेलो दोस्तों, मैं शैलेश मिस्त्री हूँ। गूगल मैप को बिना इंटरनेट या बिना मोबाइल नेटवर्क कैसे यूज़ कर सकते हैं वो हम इस वीडियो में जानेंगे। हम किसी अनजान जगह पे या शहर में जाते हैं तो हम पर्टिकुलर जगह ढूंढने के लिए गूगल मैप का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन अगर उसी जगह वीक सिग्नल मिल रहा हो, मोबाइल का टावर नहीं मिल रहा हो और इंटरनेट नहीं चल रहा हो तो गूगल मैप भी सही रास्ता बता नहीं पाता है। आपको जिस जगह जाना हो उस जगह का मैप आप गूगल मैप ऐप में पहले से डाउनलोड करके रख सकते हैं और उस मैप को आप नेविगेशन के अलावा भी नज़दीक के एटीएम, बैंक, रेस्टोरेंट जैसी चीज़ें ढूंढने में यूज़ कर सकते हैं। हिल स्टेशन या दूर दराज की जगह पे मोबाइल सिग्नल, इंटरनेट नहीं मिलता है तो ये बहुत काम आता है। इवन आप आपके शहर का मैप भी डाउनलोड करके रखें तो बिना मोबाइल डेटा आप गूगल मैप का इस्तेमाल कर सकते हैं। सिर्फ आपको मोबाइल का जीपीएस लोकेशन ऑन रखना है। तो चलिए देखते हैं ये कैसे होता है। वीडियो लास्ट तक देखिएगा, ये आपके बहुत काम आएगा। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। हाँ, और मेरी चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। अपने मोबाइल में गूगल मैप ऐप ओपन कर लीजिए। हम शिमला कुल्लू मनाली का मैप डाउनलोड करेंगे। राइट साइड पर नीचे के ये ब्लू आइकॉन को टैप करिए। अब योर लोकेशन पर टैप करके चूज स्टार्टिंग पॉइंट में शिमला एंटर कर लीजिए और शिमला हिमाचल प्रदेश सिलेक्ट करिए। अब चूज डेस्टिनेशन में कुल्लू एंटर करिए और कुल्लू हिमाचल प्रदेश सिलेक्ट करिए। राइट साइड पर ऊपर के ये तीन डॉट पर टैप करिए। जो मेनू खुलेगा उसमें ऐड स्टॉप पर जाइए। अब चूज़ डेस्टिनेशन में मनाली एंटर करिए और मनाली हिमाचल प्रदेश सिलेक्ट करिए। शिमला से मनाली वाया कुल्लू का रूट और मैप आ जाएगा। हम एक से ज़्यादा स्टॉप भी ऐड कर सकते हैं। अब फिनिश पर टैप करिए। यहाँ आप ज़्यादा या कम मैप सिलेक्ट कर सकते हैं। अब ऊपर लेफ्ट में बैक का एरो सिलेक्ट करिए। राइट साइड पर ऊपर के आपके आइकॉन पर टैप करिए। जो मेनू खुलेगा उसमें ऑफलाइन मैप्स पर जाइए। अब जो पेज खुलेगा उसमें select your own map tap कर लीजिए। जितना एरिया आपने सिलेक्ट किया था वो यहाँ डिस्प्ले होगा और डाउनलोड करने पर मोबाइल में कितनी स्पेस लेगा वो भी दिखाएगा। आप यहाँ भी जूम इन जूम आउट करके एरिया को बढ़ा या घटा सकते हैं। डाउनलोड पर टैप करने से डाउनलोड होने लगेगा। नीचे डाउनलोडिंग का प्रोग्रेस भी दिखाएगा। ये तीन डॉट पर टैप करने से एक मेनू खुलेगा जिससे आप मैप को व्यू, रीनेम या डिलीट कर सकते हैं। मैं मैप को शिमला कुल्लू मनाली नाम से रीनेम कर देता हूँ, जिसे हमें मैप को पहचानने में आसानी हो सके। मैप ऑफलाइन सेव हो गया है।
उसने 67 एमबी यूज़ की है और अगर अपडेट नहीं किया तो वो 21 फरवरी को एक्सपायर हो जाएगा। हम मोबाइल डेटा और वाईफाई बंद करके डाउनलोड किए मैप को टेस्ट करेंगे। इसके लिए ऑफलाइन मैप्स में जाके शिमला कुल्लू मनाली वाला मैप खोलेंगे। यहाँ से भी आप मैप को डिलीट, अपडेट या रीनेम कर सकते हैं। मैप को पूरा खोलने के लिए यहाँ मैप पर टैप कीजिए। राइट साइड पर नीचे ये जो ब्लू आइकॉन है उसको टैप करिए। अब योर लोकेशन पे जाके चूज़ स्टार्टिंग पॉइंट में शिमला एंटर करिए। अब चूज़ डेस्टिनेशन में कुल्लू एंटर करके कुल्लू मनाली एयरपोर्ट सिलेक्ट कर लीजिए। ये शिमला से कुल्लू मनाली एयरपोर्ट का रूट दिखाएगा। राइट साइड पर ऊपर ये तीन डॉट पर टैप करने से एक मेनू खुलेगा जिसमें सर्च अलोंग रूट पर जाइए। यहाँ आप रास्ते में आने वाली petrol pump, ATM, bank, restaurant जैसी चीज़ें सर्च कर सकते हो। ये तीन डॉट टैप करके जो मेनू खुलेगा उसमें से कोई भी चीज़ सर्च की जा सकती है। गैस स्टेशन टैप करने से कुल्लू मनाली एयरपोर्ट तक के रास्ते में आने वाले सभी पेट्रोल पंप दिखाएगा। तीन डॉट पर फिर से टैप करेंगे और इस बार एटीएम सिलेक्ट करेंगे तो रास्ते में आने वाले सभी एटीएम बैंक के नाम के साथ दिखाएगा। चलिए स्टेट बैंक के ये एटीएम को सिलेक्ट करते हैं। तो वो एटीएम कितने दूर है और वहाँ पहुँचने में कितना समय लगेगा वो दिखाते हुए वहाँ से होके डेस्टिनेशन का रूट दिखाएगा। अहमदाबाद का ये मैप मैंने पहले से डाउनलोड करके रखा था। हम इस मैप को लाइव टेस्ट करेंगे। मैं अभी कार में सफ़र कर रहा हूँ। अब हम मोबाइल का इंटरनेट बंद करके ऑफलाइन हो जाते हैं। हाँ, फ़ोन का लोकेशन और जीपीएस ऑन होना चाहिए। अब गूगल मैप खोलने पर ये मैप आपका रिसेंट लोकेशन बताएगा और जैसे जैसे आप मूव होंगे वो भी मैप पर मूव होता जाएगा। हम अभी भी ऑफलाइन है। सर्च हियर में हम एक डेस्टिनेशन डालते हैं। डायरेक्शन टैप करते ही मैप पे वहाँ तक का रूट आ जाएगा और स्टार्ट सिलेक्ट करते ही नेविगेशन चालू हो जाएगा। मैप में नीचे हमारी स्पीड दिखाएगा और हमें वहाँ पहुँचने में कितना समय लगेगा, कितने किलोमीटर दूर है और कितने बजे तक पहुँचेंगे वो डिटेल दिखाएगा। अभी पूरी सुबह नहीं हुई है और प्रातःकाल का समय है, इसलिए ये डार्क मोड में है। अब जैसे सुबह हो गई, डार्क मोड चला गया है। Google Map Offline कैसे यूज़ करना है वो मैंने डिटेल में बताया है। इसका यूज़ कीजिए और अपना मोबाइल डेटा बचाइए। दोस्तों के साथ इसे शेयर करके उनको भी बताइए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।